हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, unacademy आप लोगों के लिए लेके आया है लर्निंग फेस्टिवल। बहुत बढ़िया फेस्टिवल है लर्निंग फेस्टिवल। आखिर क्या है लर्निंग फेस्टिवल, आइए समझते हैं। दोस्तों, अगर इस लर्निंग फेस्टिवल की हम बात करें, देखिए unacademy लर्निंग फेस्टिवल आपको 45 दिनों का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, वो भी कौन सा प्लस सब्सक्रिप्शन मिल रहा है जस्ट मात्र 299 रुपीज में। 299 रुपीज में, बहुत बढ़िया। ये अभी तक नहीं हुआ है कि 299 रुपए में 45 दिन का unacademy सब्सक्रिप्शन दिया गया है। यहाँ पे देखिए, ये जो क्लास है वो 8 से लेकर 12 तक, या आप नीट आईआईटी की भी तैयारी कर सकते हैं 45 दिनों के लिए। तो ये बहुत अच्छा ऑफर है। और ये जो वैलिड है, इसकी वैलिडिटी है 23 से लेकर 30 अप्रैल, मतलब आपको 30 तारीख से पहले इसको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, इसके बाद ये आपको नहीं मिलेगा। ये मौका हाथ से ना जाने दें। दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको क्या क्या मिलेगा वो हम लोग बता देते हैं। और ये मिल रहा है आपको 299 में। अगर आप हमारा एक कोड है वो यूज करते हैं तो आपको 20% आपको डिस्काउंट भी दिया जाएगा, 20% आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है। जब भी आप ये ऐप सब्सक्रिप्शन लें तो आप हमारा कोड यूज करें EP English point 10, EP10 आपको यूज करना है। यहाँ पे 20% आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। तो इसकी जो लिंक है कहाँ पर मिलेगा, इसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाके आप लोग unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लें और वहां से आप लोग इसको ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। अच्छा, बेनिफिट क्या क्या मिलने वाले हैं वो हम लोग देख लेते हैं कि आपको बेनिफिट क्या क्या मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको जो बेनिफिट मिलेंगे, बेनिफिट ऑफ प्लस सब्सक्रिप्शन, पहला जो आपको बेनिफिट मिलने वाला है वो है schedule that work for you. आपको पूरा शेड्यूल मिल जाएगा, आपके लिए बना दिया जाएगा। इसके बाद अगर हम लोग देखें यहाँ पर आपको मिलेगा नो लैंग्वेज बैरियर, आप हिंदी इंग्लिश आप जिस भी लैंग्वेज में है आपको उस लैंग्वेज में मिलेगा। इसके बाद लर्निंग एनी टाइम एनीवेयर, कहीं पर भी आप लोग पढ़ सकते हैं। इंटरेक्ट विथ your educator, आप एजुकेटर से बात कर सकते हैं। Answer live poll, live poll में आपको आंसर देना होगा, मिलेंगे। गॉट your doubt clear, आपको जितने भी डाउट रहेंगे वो क्लियर होंगे यहाँ पर। लाइव टेस्ट एंड क्यूज, जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपको यहाँ पर लाइव टेस्ट रहेगा आपका। डिटेल रिपोर्ट एंड एनालिसिस मिलेगा आपको जो भी आप टेस्ट देंगे। इसके बाद आपको पीडीएफ एंड लर्निंग मटेरियल मिल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा ऑफर है, ये फेस्टिवल है लर्निंग फेस्टिवल। इस लर्निंग फेस्टिवल में आप एंजॉय करिए और एंजॉय के साथ पढ़ाई भी करिए। ठीक है, आप लोग समझ गए। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, आपको हर एक आपको कमेंट में आपका जवाब दिया जाएगा। ठीक है, चलिए फिर हम लोग पढ़ते हैं आगे, हमको पढ़ाई करना है।
कोड डालना ना भूलें, EP10, EP10 आप कोड डालेंगे, EP10, वहां पर आपसे कोड पूछता है, EP10 डालेंगे तो 20% आपका ऑफ हो जाएगा। ये बहुत अच्छा ऑफर है, इसको आप लेना ना भूलें। चलिए समझ में आ गया। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कीजिए, एंजॉय करिए। 45 दिन तक बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से पढ़िए। अगर आपके भाई बहन, दोस्त, रिश्तेदार कोई भी है जो 6th class से लेकर 12th class में है या वो नीट IIT की तैयारी कर रहा है, तो इससे अच्छा मौका आपको फिर नहीं मिलेगा। इस मौके को हाथ से ना जाने दे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अब हमारी पढ़ाई। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है, कल हम लोगों ने 15 क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन थे जो tense के थे, हमने वो करे थे और टेस्ट लगाया था और बहुत सारे विद्यार्थी में 15 में से 15 नंबर लेके आए थे, 15 आउट ऑफ 15। आज हम लोग आगे के क्वेश्चन देखेंगे और tense के क्वेश्चन रहेंगे। इन क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व किया जाता है उसके हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे। पर आज भी एक टेस्ट है आपके लिए 15 क्वेश्चनों का, 16 से लेकर 13 क्वेश्चन है, इनके आपको आंसर लगाना है, करेक्ट आंसर लगाना है और चेक करना है आपका परफॉर्मेंस कि आपका इंग्लिश के tense कितने स्ट्रांग है। अगर स्ट्रांग नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, हम आपको आपका इंग्लिश पे कमांड करवाएंगे, आपको अच्छी सी तैयारी करवाएंगे। चलिए तो आपका स्टार्ट होता है, टाइम स्टार्ट होता है नाउ। चलिए पहला क्वेश्चन है, सीता और her brothers dash to be blamed. Sita और her brother dash to be blame. बताइए यहां पर आपके हिसाब से क्या आंसर होगा। देखिए दोस्तों ये जो और है, और का मतलब होता है यहां पर सीता की बात हो रही है और हर ब्रदर्स, ठीक है, और हर ब्रदर्स मतलब दो लोग हैं यहां पर, डैश टू बी ब्लेम। तो यहां पर इज आएगा क्या भाई? Is singular के लिए होता है, हैज सिंगुलर के लिए होता है, वाज सिंगुलर के लिए होता है, तो यहां पर सी आएगा। C is the correct answer, आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। आर क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पे दो लोगों की बात हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके तरफ है, the chief guest with his wife, the chief guest with his wife. अब देखिए चीफ गेस्ट आ रहा है, वो उनकी पत्नी के साथ आ रहा है भाई, डैश यहाँ पे क्या आएगा? ए ऑप्शन है has left, are leaving, have left या लेफ्ट। बताइए जल्दी से आपके हिसाब से क्या आंसर होगा। The chief guest with his wife. तो यहाँ पे देखिए जो यहाँ पर जो आएगा ना, जो ये वाला जो आपका सब्जेक्ट है, इसी के हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर वर्ब यूज करना पड़ेगा। तो इसका आंसर आप आर लिविंग नहीं लगा सकते, ठीक है, ये तो नहीं होगा, लेफ्ट नहीं होगा, यहाँ पे आपको हेल्पिंग वर्ब यूज करना होगी। ये दो ऑप्शन तो होंगे नहीं। अब आपके पास बचता है हैज लेफ्ट या have left. अब सिंगुलर पर्सन है तो इसके साथ क्या आता है, हैज लेफ्ट। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा A is the right answer, has left, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। The quality of product dash over time, the quality of product dash over time. तो क्या होगा इसका आंसर जल्दी से बताइए। Are degrading, have been degrading या have degrading या वर डिगार्डेड। तो आपके हिसाब से क्या आंसर होगा इसका बताइए।
The quality of product over time, the quality of product, तो भाई आर तो नहीं आएगा, ये आप समझ सकते हो, वर भी नहीं आएगा। इन दोनों ऑप्शन में से देखिए क्या आ सकता है। यहाँ पे ओवर टाइम की बात हो रही है, the quality of products have been degrading, क्या आएगा इसका answer? Have been degrading. 18 का जो आंसर है वो है B is the right answer. चलिए 19 की तरफ चलते हैं। The news dash not updated timely, the news dash not updated timely, क्या आएगा इसका आंसर? वर, have, is या आर? बताइए, बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या आने वाला है। देखिए दोस्तों अगर न्यूज की बात करें तो न्यूज के साथ क्या आएगा? The news is not updated timely, is not, यहाँ पे भाई वर नहीं आएगा, हैव नहीं आएगा, आर तो बिल्कुल नहीं आएगा, तो क्या आएगा यहाँ पर? इज आएगा। The news is not updated timely, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है, इनको समझाने में ज्यादा हम लोग टाइम नहीं लेंगे। They dash into their cars and drove away, drove away, they dash into their cars and drove away, has got, have got, gets या गॉट। जल्दी से बताइए क्या आंसर आ सकता है इसका। देखिए सिंपल सा हैज गॉट, दे के साथ तो भाई हैज गॉट नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो ड्रॉप की बात हो रही है, ड्रॉप अवे, मतलब यहाँ पर आपका जो tense हो रहा है वो पास्ट tense यूज हो रहा है, तो प्रेजेंट नहीं आएगा, तो यहाँ पे गेट्स तो बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। तो जल्दी से बताइए 20 का क्या आ सकता है। यहाँ पे have got भी नहीं आएगा, दे लगा है इसलिए क्या आएगा? गॉट, सिर्फ सिंपल आएगा, they got, they got, they got into their cars and drove away. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Choose the sentence with the future perfect tense. इसमें से आपको बताना है फ्यूचर परफेक्ट tense कौन सा है। जल्दी से बताइए फ्यूचर परफेक्ट tense कौन सा है। तीनों चारों को पढ़िए और आंसर बताइए, बताइए जल्दी से फ्यूचर परफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे लगता है आपके सब्जेक्ट will, subject, subject के साथ क्या लगता है? विल या सेल, will या सेल, ठीक है, plus have, plus have third form, और फिर लगता है आपका थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो फ्यूचर परफेक्ट tense आपको बताना है। तो फ्यूचर परफेक्ट tense देखो ये तो नहीं होगा, कंटिन्यूअस tense है। They shall arrive ये भी नहीं होगा, अराइव फर्स्ट फॉर्म आ गया। They shall have been arriving, they shall have been, have been भी नहीं आता है यहाँ पर। बताइए क्या होगा 21 का, एक ही बचा है, A is the right answer, ठीक है। 21 का क्या आएगा? They shall have arrived by then, तो ये फ्यूचर परफेक्ट tense बन रहा है, ठीक है, फ्यूचर परफेक्ट tense बन रहा है। चलिए मैं देख लेता हूं, आप कोई कमेंट तो नहीं कर रहे हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। Identify the tense use following sentence, we are going to reach the destination as scheduled. We are going to reach the destination as scheduled. बताइए इसमें कौन सा tense यूज हो रहा है। अब देखिए आप समझिए, आईएनजी यूज हो रहा है, गोइंग, गोइंग में आईएनजी यूज हो रहा है, ठीक है। Reach on the destination as scheduled, तो प्रेजेंट कंटिन्यू, फ्यूचर तो नहीं हो रहा है यहाँ पे, फ्यूचर कंटिन्यूअस बिल्कुल नहीं हो रहा है, present perfect continuous, perfect continuous नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे simple present continuous tense use हो रहा है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which tense is used to express an action going at some point in the past? Which tense is used to express an action going at some point in the past? बताइए ये चार ऑप्शन में से कौन सा आंसर आपका सही होगा। Past identify, past perfect continuous tense, past continuous tense या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. तो यहाँ पे देखिए एक्शन भी होना चाहिए, तो पास्ट में भी होना चाहिए, तो इसका आंसर आएगा पास्ट कंटिन्यूअस tense, ठीक है। Past continuous tense, which tense used to express an action going at some point in the past. Past में जो कोई एक्शन हो रहा है तो वो पास्ट कंटिन्यूअस तो होता है, सिंपल सी बात है। Each of the four army soldier dash for the mission. Each of the four army soldier for the mission. बताइए क्या आंसर होगा 24 का, जल्दी से बताइए 24 का आंसर क्या होने वाला है। Were ready, are ready, was ready या have been ready. तो देखिए ईच ऑफ the, आपको पता होगा rule, each of the four army soldier होता है, तो वहां पर क्या आएगा, वाज रेडी। तो यहाँ पे क्या यूज होगा, was ready, was ready, was ready for the mission. The thief and the eye witness, the thief and eye witness, दो लोग हैं, थीफ एंड I witness, क्या आएगा, has escaped, has been escaping, was escaping या have escaped. जल्दी से बताइए 25 का आंसर क्या होगा। देखिए हैज एक्सेप्ट तो नहीं होगा, यहाँ पे दो लोग हैं, हैज बीन भी नहीं होगा, वाज भी नहीं होगा, क्योंकि दो लोग हैं ना, एंड लगा हुआ है, तो इसलिए क्या होगा, have escaped, ठीक है, क्या होगा, have escaped. 25 का क्या होगा भाई, have escaped. Back in the native place, back in the native place dash I dash smartphone, a smartphone, did not have, do not have, did not had या do not had. क्या होगा इसका आंसर जल्दी से बताइए 26 का। Back in the native place I do not a smartphone, back in the native place, native place वापस गए तो did not have, do not have, did not had या do not had, क्या आएगा इसका बताइए 26 का। तो यहां पर आएगा भाई did not have, did not have ज्यादा सही है, do not have, तो did not have is the right answer.
Choose the correct sentence. When I woke up he has already eaten breakfast. जब मैं उठा तो वो खाना खा चुकी थी। वेरी गुड। 27 का बताइए आप। When I woke up he had already eaten breakfast. When I had woke up he had already ate breakfast. When I had woken up he has already, ये तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा, गड़बड़ है। When I had broken, ये भी गड़बड़ है। When I woke up he had already eaten breakfast. इन दोनों में से देखिए, ये तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा, गड़बड़, इसमें पूरा स्ट्रक्चर ही नहीं है। ये दोनों देखिए कौन सा आंसर हो सकता है 26 का, 27 का। When I woke up, ठीक है, दोनों में सेम ही है। देखिए यहाँ पे लिखा है वोक अप, फिर इसके बाद लिखा he has already, तो he has already नहीं यूज होगा, यहाँ पे होगा he had already eaten breakfast. तो B is the right answer. I dash the medicine as prescribe the doctor for a week now. Prescribed by the doctor for a week now. Takes, have been taking, would have taken या have had been taking. क्या आंसर होगा 28 का, जल्दी से बताइए। तो सिंपल है, आई टेक्स तो नहीं आएगा, क्या आएगा? I have been taking. क्या आएगा यहाँ पर? I have been taking the medicine as prescribed by the doctor for a week now. You and I dash the obligation, obligation क्या आएगा? You and I. तो यहाँ पे देखिए एंड लगा हुआ है, तो am fulfilled, has been fulfilled, have fulfilled या हैज फुलफिल्ड। 29 का बताइए क्या होगा। देखो दो एम फुलफिल्ड नहीं होगा यहाँ पर, you and I am fulfilled नहीं होगा, हैज फुलफिल्ड नहीं होगा। इन दो ऑप्शन में से कौन सा होगा बताइए 29 में। हैज बीन फुलफिलिंग कुछ नहीं लग रहा, तो have fulfilled आएगा। You and I have fulfilled the obligation. चलिए, identify the tense use in the sentence her brother will walk her down the. देखिए यहां पर क्या लिखा है, her brother will walk her down the aisle. तो क्या होगा इसका आंसर? फ्यूचर आइडेंटिफाई tense है क्या? विल लगा हुआ है, ठीक है, तो कौन सा होगा इसमें? सिंपल सी बात है, बताइए 30 का कौन सा आंसर होने वाला है। Identify the sentence which used will walk her down the aisle. Future identify, future perfect, future perfect तो नहीं होगा, प्रेजेंट नहीं है, प्रेजेंट नहीं है, तो क्या आएगा? Future and, future indefinite tense बना हुआ है।
ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो कब आपके 15 क्वेश्चन हो गए पता भी नहीं चला। तो कितने विद्यार्थी, कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको 15 में से 15 मार्क्स आए हैं, जिनके करेक्ट निकले हैं? ईमानदारी से अपना नाम लिखना, बिल्कुल बेईमानी नहीं करना। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, कॉन्ग्रेचुलेशन भाई उन लोगों का जिनको 15 में से 15 मार्क्स आए, और जिनके 10 से ऊपर आए वो भी बढ़िया करना है। 10 से नीचे वाले विद्यार्थी टेंशन ना लें, आपको tense की हर एक क्लास दी जाएगी जिसमें आपके लिए बहुत बढ़िया tense को पहले थ्योरी पढ़ाई जाएगी, फिर उसका हम लोग थ्योरी पढ़ने के बाद आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करवाएंगे जिससे हर एक चीज़ आपको क्लियर होगी। english point एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको इंग्लिश के बारे में संपूर्ण इसकी इंग्लिश की आपको प्रॉपर प्रैक्टिस कराई जाती है। आपकी चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, आपकी व्यापम हो, रेलवे हो, एसएससी हो, ठीक है, आपकी यूपी, आपके हर एक स्टेट की एग्ज़ाम हो, जहाँ पर इंग्लिश आती है तो इंग्लिश प्रॉपर तरीके से यहाँ पर आपको पढ़ाया जाता है। अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक जरूर करें जिससे उत्साह बने और नेक्स्ट लेक्चर जल्द से जल्द मैं आपके लिए लेके आऊँ। एक प्रैक्टिस सेशन होगा, कुछ प्रैक्टिस सेशन है, करीब करीब 100 क्वेश्चन है जहाँ प्रैक्टिस करेंगे हम लोग, फिर इसके बाद मैं थ्योरी आप लोगों को पढ़ाऊंगा। तो वीडियो को लाइक जरूर करना, अगर अंत तक बने हैं तो आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। और unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना ना भूलें। हमारा ऐप भी है english point का, तो आप प्ले स्टोर से जाकर english point app डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत सारे टेस्ट सीरीज और कोर्सेज आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.